फरिदा जंगल जंगल क्या भवें वनकंडा मोडे वसी रब हयाले जंगल क्या भूंडे धन अक्सर मनुक घर तो बार ही लबदा है पदार्थां दी भाल मनुक बार ही करदा है इसे तो भुलेखा पैजन दा है शायद रब वी बार है परमात्मा वी बार है चलो पदार धन बजार दे चो लबेगा शायद धरम परमात्मा दाना खुदा दाना जंगला दे चो लबेगा पर बाबा फरीद अपने अनभाव दे अधार ते कह रहे ने जंगल जंगल देच भटक के की कंडियाच मूं मारदा फिर देए वो ते तेरे अंदर है तो अंदर जात मार ध्यान देच जुड उस दे नाम नो जबके अपनी सुर्त नो अंदर मुखी कर तेनू थे प्राप्ति हो जाएगी तेनू लब जाएगा आप अगांचल के समझा दें हो या केंदेने फरीदा इनी निकी जंगिये थल डूंगर भोयम अज फरीदे कुजडा सैको हां थियो आम बाबा फरीद बिर्द हो गए काया निर्बल हो गए हथ कमन लग पै पैराच भी कमबड़ी केंदेने इना छोटिया जिया लतां देना मैं बड़े बड़े पहाडां थे डूंगरां थे भर्मन कर आउंदा सी चाल मारके मैं पहाडा नूं अबूर कर लेंदा सी कोल पे आए कुजडा वुजू साजना है पर कोल पे इस कुजडा नू भी चुकना थे वुजू करना मेरे लिए अउखा हो गया है कठन हो गया है फरीदा राती वड़ियां धुख दुख उठन पास ध्रिगत नादा जीविया जिना विडानी आस रात बहुत लंबी हो गयी है और एक सचाई ये दुख दिश समा बहुत लंबा हो जाना है सुख दिश समा छोटा हो जाना है परम अनन दिश समा खो जाना है समे नू नापणदा धंग एक बैरूनी है बारों है हत्ते बनी होई घडी नू वेक के समा वेकना धो पचान वेक के अंदाजा लाना हुन दिन दे किनने पैर हो चुके ने किननाक वकत हो गया है तो वकत नू नापणदा एक धंग बैरूनी है वकत नू, समे न ना पण दा एक ढंग अं़रूनी है बाहर दा ते एए है के सूरज उद्र हो रहे है दिन दा पहला पह रहे सिरते आ गए है दो पहार है सूरज डल गया है ते पहार है सूरज गुरूब हो गए है राधदा छोथा पह रुकस्त हो गya राद दा पहला पैर अरंब हो गया इस समेनों नापन तोलन दा बैरोनी धंग है और अंदरोनी धंग है दुख दे समा बहुत लंबा हो जानता है पीडा देच, वेदना देच, हौक्या देच, विछोडे दी तपश देच समा बहुत लंबा हो जानता है सुख दिछ, समा बहुत छोटा हो जान दाया और परम अनंद दिछ, समा खो जान दाया समादी दिछ, समा खो जान दाया पर सब तो बड़ा दुख कि ते होन दाया जितने कि वकत बहुत لمба हो जान दाया विडानी आस, खुधा नूछ चड़के एक इश्वर नो छड़के जो होर किसे आस देते अपनी जिन्दगी बितीत कर देने बाबा फ्रीद केंदेने रात बहुत लंबी हो जादी है समा बहुत लंबा हो जादा है कटे हां कटदा नहीं ध्रेगते नांदा जीविया जिना विडानी आस जो खुदानु छड़के किसे होर आस दे अपनी जिन्दगी बितीत कर देने लानत है उना थे आसा करिये राम की अवरे आस ने रास पादशादी बानी कह रही है इक दी आसा करिये उसते ही परूसा पूरा भरूसाती यकिन करिये तो जीवन देच सुक दा सूरज उदे हो जन्द है विडानी आसते जीवी है तो अंदकार अंदकार ही है ठोक रही ही ठोक रहान फरीदाजे में होंदा वारया मित्ता आइने आम हेडा जले मजीठ जऊं उपर अंगारां घर दिछ प्रोणे आगेने और प्रोणे भी मित्रश और लाजमिये किसी संत दे घर संत ही प्रोणे आउन गे किसे फकीर दे घर फकीराने ही महमान बनना है तो आपके दिने मित्तर आइने घर दिछ जी में कुछ चीज छुपा के रख दिती है उले कर दिती है ऐसी हालत दिछ मैंनो ऐसा मैसूस होंदा है जी में एतन भख दे वे अंगारियां ते जल रहे है भाव जद फकीर दे घर फकीर आवे सजण दे घर सजण आवे कुछ भी उले नहीं रखना चाहिए सब कुछ उस तो सदके करना चाहिए है कुरवान करना चाहिए है फरीदा लोडें दाख बिजोरियां किकर बीजे जटे हंडे उनकताएं दा पैंदा लोडें पट जीवन करम भूमी है इस दिजो करमा दा बीजबोई है वो ही कुछ पैदा होंदा है ऐसे कुछ करमने जिस तो दुख पैदा होंदा है ऐसे कुछ करमने जिस तो अनन्द पैदा होंदा है किड़े करमा तो दुख पैदा होंदा है जिना कीते करमा करके किसे नो दुख मिल गया है किसे दूसरे नो दुख मिल गया है इना करमा तो अपने लेवी दुख पैदा होएगा पर जिना करमा तो किसे नो कुछ मिल गया है कुछ भी मिले होए ग्यान मिले होए कला मिली होए सकून मिले होए शान्ती मिली ओवे धन मिले ओवे संपदा मिली ओवे सुख मिले ओवे इज़त मान मर्यादा मिली ओवे साड़े जिस करम तो जिसनों कुछ मिले है इस तों सुखांदी प्रापती हो दिये पर साड़े जिस करम ने किसेदा कुछ खोले है और कोई रोन ते मजबूर हो गया दुखी हो गया इना करमातों सवाइद दुखां दे फल ते और कुछ भी प्रापत नहीं हो दा बाबा फरीद के इनने ए अजान जट नादान जट बीजदा ते किकर है बूटे ते किकरां दे लंदा है पर लोडे दाख बीज़ोरियां बिलोचिस्तान दा एक इलाका बीज़ोर जित्थों दी दाख जित्थों दी अंगूर बड़े मशूर बहुत मशूर सवात रियासत तो परेदा इलाका बिलोचिस्तान लबदा है बीज़ोरी दाख पर बीज़दा है किकर मंग दाए रेशम पर कत दाए उन भाव करम कुछ करदाए मंग दा कुछ है पर कौन दसे अनंद ते सुक उन्हाई करमा तो मिलदाए जिसकी ते करम तो किसे नू सुक मिले किसे नू अनंद मिले उन्हाई करमा तो अपने नू अनंद मिलदाए अपने नो सुख मिल दाए किसे नो सुख दिते बिना सुख प्राप्ट करना बहुत अउक है बहुत कठन है बाबा फरीद इस स्लोग दे रही ऐ कुछ समझा रहे ने फरीदा गली चिकर दूर घर नाल पे आरे ने चलाता भिजे कंबली रहाता तुटे ने रस्तिच बारिश करके बहुत चिकर है हर गली दे चिकर है प्यारे नो मिलन दी तांग है चिकर चुलंगना बड़ाओक है और चिकर वजदा जा रहे है वद्धा जा रहे है क्योंके बारश जएदा हो रही है जएदा हो रही है काश बैरूनी गलीयां दे चिकर हो वे तो मनो किसे ना किसे तरीके ना लंग के गली अबूर कर सकदा है पार कर सकदा है पर इंद्रियां दी गली दे चिकर हो वे अक्खां दे चिकर हो वे पर तिरिया वे खणदा पर धन वे खणदा कना दिच चिकड़ोवे पर निंदा सुनन दा रसना दिच चिकड़ोवे मिथेया बोलन दा और इस तरह मन दिच चिकड़ोवे गल्ट सोचन दा तो किमें लंगे आ जाए किमें बंदगी कीती जाए चलदा हां कम्बली बेज दिये भाव जितना चलदा हां अंदर बारेकी ते पैदा होंदी है और उतने अखां परतन ते प्रभावत होंदी हैं मूरक मूर मनुक इतना स्वपन तो प्रभावत नहीं होंदा जितना स्याना प्रभावत होंदा मूढ बंदा इतना संसारदे पदारथा तो प्रभावत नहीं होँदा जितना एक स्याना होँदा है जितनी उस दी स्यानी अकल होंदी जाएगी जितनी उस दी सोच शक्ती वद्दी जाएगी उतना ही ज्यादा उस देते है संसारदा प्रभाव पेंदा जाएगा क्योंकि हर वस्तूदी उसनों समझ पेंदी जा रही है हर वस्तो दे रस्ता उसनों पता चलदा जा रहे है और हर वस्तो उसनों परभावद कर दी जा रहे है दुनिया देच स्वपन तो परभावद चूटी दे महान आलम फाजली होए ले तो बाबा फरीद के दिने अगर मैं चलदा है तो अक्छा दा ची कडवद दा है कना दा ची कडवद दा है रसना ते मन दा ची कडवद दा है ति जे ना चलना तो प्यार तुटदा है खुदा दा सने तुटदा है तो आखर फरीद दा फैसला भिजो सिजो कंबली अलो वर्से में जाए मिला तिना सजणा तुटो नाईने बारिश हों दिये ते होन देओ चिक्ड वददा है ते वदधन देओ और चिक्ड नाल एक कंबली एक जीवन दा चोला लिबड़दा है ते लिबणन देओ खुदा नू याद कर देओ संसार याद आउदा है ते आण देओ प्रमात्मा नू चेते कर देओ अगर पदार ते याद आउदेन ते आउदेओ धरम अंदर देच जान देओ जे धन चेते आउदा है ते आण देओ उस सोने खुदा प्रमात्मा नू चेते कर देओ जे संसार दा रूप रंग पर भावद कर दा है ते कर देओ तो चली जा तो जपी जा एक दिन चिकड़ चो लंग जाएगा एक दिन मिलाफ हो जाएगा और मिलाफ दे होंदे आई सारा चिकड़ पिछे रह जाएगा सारे दुख संताप पिछे रह जानगे अपने अन्भाओ दे अदारते ये महाँन सूफी संद बाबा फरीद कह रहे ने कि अगर मनुख जपदा रहे, करदा रहे बंदगी तो एक दिन इस चिक करनू अबूर कर जाएगा और उस निर्मल सूने खुदादी गोद दे जा बेठेगा आप अगे चलके अपना अमर कलाम इन जो है पेश कर देने फरीदा मैं भोलावा पगदा मत मैली होए जाए गहला रू न जानए सिर भी मिटी खाए किसे खान ने किसे पठान ने जिसने बड़ी सोनी दस्तार सजाई होई सी फकीर नो इसलिए सजदा ने कीता क्योंके फकीर जमीन ते बैठा सी मिटी दिच बैठा सी तो दस्तार ने मिटी आलूद हो जाना सी दस्तार ने मैली हो जाना सी तो मत्हा नहीं ठेक है कोल बैठ गया फरीद के इनने भोले मनुक नो इतना ही नहीं पता इतना ख्याल आया पग मेली हो जाएगी पग नो मिट्टी लिबड जाएगी पर कौन दसे तुम जिस सिर देते पग बनी है एक दिन ते सिर नो भी मिट्टी ने खा जाना है इस सिर भी मिट्टी आलूद हो जाएगा इस सिर भी मिट्टी हो जाएगा इस सिर मिट्टी होवे है इस तो पहले तो किसे फकीर दे कदमादी खाक बन किसे फकीर दे कदमादी मिट्टी बन नहीं ते एक दिन मिट्टी हो जाएंगा अगर फकीर दे कदमादी तो मिट्टी बन जाएंगा तो अकसीर बन जाएंगा महान हो जाएंगा नहीं ते एक दिन मिट्टी हो जाएंगा आप बड़े सोने ढंगनाल सुचेद कर रहें ने आप बारे एक बड़ी सुन्दर गाथा है आपने इसमारिक्ते जो तो रहे है माने तो रहे है एठीक है कि बाबा फरीद दा शाही खानदान नालवी तल्क है पेरंगर पेघंबरी खानदान नालवी तल्क है जिते फरक शाह काबल दा बादशाह उस्दे आप भतीजेन है उते मुम्मद शाअ अब्दुल्ला जो हजर्ट अली दे शाई खानदान आल तल्लुक रखदा है हजर्ट अली दे रिश्टेदार है उस्ती बच्ची मर्यम जो जलाल अदिन नो व्याई गई और उस दी कुखतों आप जनम लें देने तो इस तरह पेगंबरी घराने नाल ती शाही घराने नाल आप दा संबंद है माँ बड़ी सतो गुणी है सत साल दी आप दी उमर है बचियां जी खेड रहेने माँ आके कें दिये ऐह मेरे बच्चे सवेरे खेड़ें बड़ें दूपैरे खेड़ें शामी खेड़ें कदी खुदा नो वी याद कर ले आकर नमास भी पढ़ ले आकर बच्चे दा भोला सुभाओ माँ खुदा की देगा बच्चा लेन दी भाशा जानदा है देन दी नहीं एक बच्चे कोल पज़ ख़ड़ोने होँन दूसरे कोल एक कोवे तो सरफ इतना कह देए बेटा तेरे कोल पज़ ख़ड़ोने ने तू एक उसनों दे दे तो ए बच्चा दूसरे दा एक खोन दी ते कोशिश करेगा अपने पञ्याद दिचों एक देन नू राजी नहीं होवेगा क्यों? देन दी भाषा जान दाई नहीं देन दा सवाव अजे इस देन दर नहीं पैदाऊया खोन दा लेन दाई जज़वा है खुदा की देवेगा इस सादगी दी मूरती माने किया एए मेरे बच्चे खुदा खंड देवेगा खजूरा देवेगा शेहद देवेगा क्यो देवेगा मजदा दुद देवेगा मिठाई देवेगा सारीया ही मिठियां चीज़ां दा जड़ माने ना लेया उस जमानें दी सौगात फृत दे मौधज पानी आ गया मा तो फिर मैंनो नमाज पढ़ने सिखा मैं पढ़ांगा नमाज दो वकत दी नमाज माने इसनो पढ़ने सिखाई फजर दी निमाज, इशा दी निमाज, सवेर दी निमाज, शाम दी निमाज वजू करके मुल्ना मसल्ला विछा के निमाज जद पनल लगे है अक्खा मीट के माने मसल्ले दिथले खजुरा रख दिती है ने निमाज पढ़न तो बाद जैसे मुसल्ला समेट दा है थल्नो खजुरा मिलिया कपड़े देच लिप्टी आई है परसन हो गया केंदे ख़दा इती नकद सवदा है इदर निमाज पढ़ो इदर खजुरा विश्वाश बज़ गया बरुसा बज़ गया शाम दी निमाज पढ़ी माने थले गुड रख देता है दूसरे दिन निमाज पढ़ी माने थले मिठाई रख देती कदी कुछ कदी कुछ रोज इस बच्चे नो सवेरे शाम प्रापत हो जाना है और जितना प्रापत होंदा जारे है खुदाई विश्वास वद्दा जारे है वद्दा जारे है वद्दा जारे है अज एक अजीब औ गरीब घटना घट गई इस शादी निमाज दा वकत माविचारी पानी भरन गई सी पुराना जमाना खूते पानी भरन गई है फ्रीद दे निमाज पढ़नदा वकत हो गया मुसल्ला विचा के उजू करके जुड के निमाज पढ़न लगया है अज मन जुड गया है बड़ा सरूर तारी होया बड़ी मस्ती मिली हैरान होया खजूर, शेहद, मिठाई यह थे कुछ भी नहीं यह थे खेड़ी कुछ और है आज मुसल्ला जट चुके है निमाज पढ़न तबाद आज ख्याल ही नहीं आया थलों कुछ मिठाई लेनी है क्यों आज अगम्मी रस्दी प्राप्ती हो गई दुनिया ही कुछ और होगी नेतर सज्जल हो गए, अश्क बाहर हो गए कि इतने दिन इस रस्ट वांजी जिन्दगी के इस तना रहे गई और ना रस्ट हलांके उमर ते कुछ भी नहीं सथ साल दी कोई लंबार सब तीत नहीं होया लोग कि यसी साल दी उमर भी आजाई गवा छड़ देने लेकन पश्चा ताप जा गया इस अगम्मी रस्तों के जीवन इतने साल बांजा के उर रहे गया बेठे नेक पासे नेतर सज्जल चेहरा हो रहो गया है अज मस्त कुछ हो गया है माँ आ गई है ओज़ देख दीए फरीद नो ते ओदे कॉल देख दीए मुसले नो तो ख्याल आया फरीद नमाज पड़ बैठा है आज इसनों खजूरा ने मिली आ आज इसनों मिठाई ने मिली पता निये कल तो नमाज पड़ेगा के ने पड़ेगा लगदा इसनों भरोसा तुट गया है इदिया अख्ञा सजलने रो रहे है माँ एकदम अंदर पजी होई गई थाल देच शहदी कटोरी रखी लड़ू रखे खजूरा रखिया किश्मिश रखी दाख रखी ते थाली फरीद देगों करके कहें लगी एए मेरे बच्चे अज खुदा नू जल्दी बड़ी सी और उ मेनू देगए उसने मेनू एए आख्या फरीद नू देदेड़ा चीख निकल गई फरीद दे मूँ ओ माँ अज ते खुदा मेनू देगए रोज खुदा तेरे हत्थों मेनू चूटियां खजूरां देंदा सी अज मेनू सची खजूर मिल गई खुदा नहीं देदेती है तेनू खेचल करन दी हून लोड नहीं तेनू विचोला बनन दी हून कोई लोड नहीं खुदा ने सिद्धाई मेनू रस देदेता है ऐस वाज़ते हून सब एचीजां बे मेनी ने फिजूर ने केड़ियां फरीदा सक्कर खंड निवात गुड माख्यो माजा दुदे सब वस्तू मिठियां रब ना पुजन तुदे ए रब ए खुदा जो तेरे नाम दे मिठास है उस दे सामने एक खजूरां की ने एक गुड की है एक शक्कर की है एक शहिद की है तुम बहुत मिठा है बहुत मिठा है पतेंत स्वादी है फरीदा रोटी मेरी काठ की लावन मेरी बुख जिन आखा दी चोपड़ी घणे सहन गे दुख इस लोक बारे ठीका कारां दा विचारिक लोगां दा अपना अपना मत है और भगत माल दिच इस संबन दिच गई तरह दिया साखियान है दरसल लकड़ दी रोटी बुख नहीं मिटा सकदी लकड़ दी रोटी नूँ पेटते बन के बाबा फरीद गुमदे रहे इतनी स्यानी आत्मा इतना दूर द्रिष्ट मनुक इतनी बारीक बीन अकल ऐसा कर्म नहीं कर सकती फिर एक क्यों कह रहे ने फरीदा रोटी मेरी काठ की दरसल देरे दिच अकसर घरां घरां तों मंगियां या रोटियां दिक्षा दिच रोटियां आउनियां संब लोगी बची कुछी रोटी दे दें देसन बाबा फरीग बिरदो चुके सन मुँदेच दांदने सन सुकी रोटी नो जैसे मुँदेच पान ते इंज परतीत होए जैसे लकड नो मूच पा रहेने सुकी रोटी आज भी तश्वीदे निनन एते लकड़ वर गी है की खाई है एते लकड़ वर गी है उसी तश्वीदे नो बाबा फ्रीद वर्द रहने एक ते मेरे दंद नहीं एक ए रोटी सुकी रोटी मेरी काठ की लावन मेरी बुख लें दे पंजाब देच साग सबजी नो लावन केंदेने जे देना लाके रोटी खाई जाए लावन मुलतान, खुशाब, कुंदिया, मियावाली, सरगोदा जंग मंगेना, डेरा, घाजी खान और फरंटीर दे लाके देच साग सबजी नो, दाल, बाजी नो केंदेने लावन बाबा फरीद, आप दी, बोली, पंजाबी और खास करके लें दी पंजाबी लोकल भाशावाँ देच आपने मनुकता दी जोली देच खुदाई ग्यान पाया तो आप केंदेने, ये जो मेनो बुख लगी है बस एही मेरा लावन है एही मेरी साग सबजी है धनगुर नानिक देव जी महराज केंदेने रुपे कामें दोस्ती बुखे सादे गंड बुख ते स्वाद दाई आपस देच ताल मेल है बुख नहीं ते स्वाद कादा तो बाबा फरीद केंदेने जो मेरी साग सबजी है ओ है बुख ते बुख देच जद में सुकीर उटी खाना स्वादी लग दिये चंगी लग दिये जिनना खादी चोपडी घने सहन गे दुख बुख तो बिना जो चोपडी ते होर तरा तरा दे पदारत खाने न पर बुख नहीं है बुख तो बिना खाना दुख ही है एक एक बुख की दुख नो जनम देगी एक एक बुख की रोग नो जनम देगी एक एक बुख की पीड़ा नो पैदा करेगी बाबा फरीद इस सलोक दे रहीं एही कुछ समझा रहे ने जो बुख है बस एही मेरी साग सबजी है और इस लिए जद मैं सुकी रोटी खाना तामी स्वादी लग दिये पच जान दिये ते श्रीर दे अनकूल बकैदा जो है कम कर दिये पर भुख ही नहीं है ते तरह तरह दे स्वादी ते पोश्टिक खाने खा दे गएने एक एक बुर की रोग नो जन्म देवेगी बुख तो बिना खाना दुख ही है ऐसा इस स्लोक दे रहा ही बाबा फरीद जगत नो ग्यान दे रहे रुखी सुखी खाए के ठंडा पाणी पीयो फरीदा देख पराई चोपडी ना तरसाई जीयो दूसरे दा धन दूसरे दा पदारत दूसरे दा रंग रूप वेक के अक्सर मुनक प्रभावत होंदा है और मन देश तरिशना पैदा होंदी है मन देश साड़े भी पैदा होंदी है जैलसी भी पैदा होंदी है ऐस दे कौल इतना है मेरे कौल नहीं है तो बाबा फरीद इत्वे समझा रहे हैं हकीकत है कि मनुख कई दफ़ा कुछ तो पाणी भर दे हूं या सोच लेंद है नहीं दर्या तो पाणी भरिये क्व़ुद देच पाणी थोड़ा है द्रिया देच पानी बहुत वड़ा है बहुत सारा है पर कौन दसे द्रिया तो भी उतना ही पानी मिलेगा जितना तेरा मटका है मनुक दूजियां दे लंबे चोड़े पसारे ते वेख लेंदा है अपनी प्रालबद नहीं वेखता तो दूसे ये दा पसारा वेख अपनी प्रालबद नहीं कोई ग्यान नहीं तो फिर दूसरें दे प्रत्री इर्शा पेदा हो जादी है और मन दूसरें दा साजो समान देखके पदार थां ते रंग रूपनो देखके अपने अंदर बार बार लालच नू जनम देंदा है ते मन तरसदा है बाबा फरीद के निन नहीं अपना मन ना तरसा तुँ पामेर उखी सुखी है बुख देज खाल है ठंडा पानी पीले दूजियां दी चोपडी वेख के दूजियां दी महान धन संपदा वेख के अपना दिल ना तरसाया कर वेख लेया कर अपनी प्रालबद ना वेख लेया कर दूजियां दा धन ते रूप अगर दूजियां दा ये तू वेख दा रहा तो अपने जीनों तरसांदा रहेंगा और बंदगी नहीं कर सकेंगा अज ना सुती कंतस्यू अंग मुडे मुड़ जाए जाए पुछो सुहागणी जाए पुछो दोहागणी तुम क्यों रेन विहाए बड़ा सुन्दर उदारन देता है एक दिन के दिरे बाबा फरीद निमाज नहीं पढ़ सके शाम दी बंदगी नहीं कर सके एक समय भुला बैठे रात नो सौन लगे नेद नहीं पैंदी पस्चा अताओ इस शादी निमाज क्यों नहीं पढ़ी मैं निमाज क्यों भुला देती मैं एक वकत अजाई क्यों गवाच छड़े तो उदारन देने एक रात पतीदा मिलाप नसीब नहीं होया अज न सुत्ती कंत सौन आज ही कंत को सौना नसीब नहीं होया अंग मुडे मुड़ जाए बार बार करवटां बदल रहे हैं नीद नीद आ रही पस्चा ताबदा बोज दिल दिमाग ते पै जाए पुछो डोहागणी तुम क्यों रेन वे हाए पुछो उना डोहागणीया को लो जिन्होंने कदी निवाज नहीं पड़ी कदी खुदानों याद नहीं कीता कदी कंत देनाल जो है है सौना नसीब नहीं होया इना दी रात के में बतीत हों दिए इना दा जीवन किस तरह बतीत हों दै इना दी जिन्दगी किस तरह लंग दी है मेंनू ते एक रात दा मिलाप नहीं होया ते तड़पना है करवटां दा बदलना है ते जिना नू कदी नसीब नहीं होया वो किमें अपनी जिन्दगी कट रही आना है वो किमें जीवन बतीत कर रही आना है बंदगी तो हीना जो जीमन बितीत कर रहे है बाबा फ्रीद हैरानों के केने ने किस्तित था है उग जिंड़ी बितीत कर रहे है और कि में उस दी जिंड़ी जो है लंग सगदी है आप हैरानगी नाल इस तर्हादली पुछ कर रहे हैं साहुरे ढोई ना लहे पईये नाई थाओं पिरवातणी ना पुछाई धन सोहागन नाओं सोरे घरदेच था कोई ने ते पेकेच भी कोई ने भाव लोग तो एक दिन तुर जाना है पर लोग दाव सेबा नसीब नहीं हो जा पर मातमा नाल बने नहीं और पदार्था नालों एक दिन तूट जाना है निरंकार नाल बने नहीं और सनसार दा एक दिन भी छोड़ा हो जाना है भाव सौरे घरदेच था कोई ने, पेके घरदेच भी था कोई ने, पती ने कदी पुछेया तक नहीं, तू कौण है, तानसो हागन ना, कैसा तू फकीर है, कैसा तू भगत है, परमातमा दे घर तेरा वसेबा हो नहीं सकेगा, ते सनसार दे तेरा वसेबा हो नहीं सकेगा, परमातमा नाल तेरी सांज बढ़ी नहीं, कैसा तू भगत है, कैसा तू दर्वेश है, ए फकीरी कैसी, आप इस ते हैरानगी प्रगट कर रहने, इस सलोक दा कोई भाव गल्ट ना ले लवे तो अगे चलके साहिब शिरी गुरुनानिक देव जी महाराई दा पावन सलोक है आप कहें देने साहुरे पईये कंत की कंत अगम अथाओ नानिक सो सोहागनी जो भावे बेपरवाओ सौरा घर पेका घर जो कंत दी बनी होई है किडे कंत दी जो अगम है अथा है इदरियां दी पाँच तो परे है बड़ा गैरा है उसोहागनी हैं जिडे उस अगम अथा बेपरवाओ प्रमात्मानों भाजान दीए चंगी लग जान दीए मनुख दे वस्दी की इगल कुशिश करदाय मनुख प्रभुनु प्यारा हो जामा कुशिश करदाय मनुख लोग सबर जाए लोग दिछ थां कोई नहीं पर लोग सबरया कोई नहीं प्रमात्मानाल सांज नहीं बढ़ी तो धन गुरु नानिक देवजी महराज के दिने वो प्रमात्मा अग्म है अथा है बेपरवा है यह ते जिड़ी उसनों भाजाए बस ओही स्वागनी है जो नहीं भाई ओही ड्वागनी है यह फैसला प्रमात्मा ते है यह फैसला फकीरते नहीं है यह फैसला अकाल पुरु रुखते है यह फैसला भगतते नहीं है दरसल कहते एही रहने बाबा फरीद भी और अर्थ करन लगें बलेखा ना पह जाए धन गुरु नानिक देवजी महराज इसनों बड़े सोने ढंगनल खोल देने बाबा फ्रीद अगां इसनों इंज बियान कर देने नाती धोती संबई सुती आए नचिंदे फरीदा रही सो बेडी हिंग दी गई कतूरी गंदे इसनान भी कर लेया सुन्दर बस्तर भी पैन ले हार शिंगार भी कर लेया कस्तूरी दी सुगंद भी ला लई सब कुछ हार शिंगार सोना करके फिर सौं गई गहरी नेंदे सौं गई तो संबंद जोडन लई ती जागरती चाही दिये ये ती सौं गई तो फिर की होया उस सुगंद भी उड़ गई कपड़ेंच भी सलोटां पै गई यां शिंगार भी बेढंगा हो गया और रात एमे लंग गई करम कांड मनुक ने सारा की था सारा करम कांड की था तीर्थांदा रटन की था वर्त रखे देवी देवत्यानों मनाया दूसरे पासे जाईए रोजे रखे हज की था पूरी शरादे मताबक अपनी जीवनी बितीत की थी अपनी जिन्दगी बितीती लिकन रहे अचेत सुचेत नहीं हो सके परमातमा दा कोई ग्यान ने मिल सके तीर ना ही उस दा कोई चिंतन की था सिर्फ उपरोकत करम कांड देच सिर्फ बेहरोनी करमकान देच अपनी जिन्दगी बितीद के कर देती तो एक दिन की होंदा है करमकान कर देयां कर देयां मनों करमकान तो ते उकता जांदा है और उस परमात्मा दी प्रापती तो वाँ जा रहा जांदा है भाव शिंगार है परमातमा दे मिलाप लई शिंगार सिर्फ शिंगार लई नहीं है करम कांड है परमातमा तक पहुंचन वास दे करम कांड कोई पहुंचन नहीं है शरा है खुदा तक पुचांड लई शरा अपने आप देच खुदा तो बेना कुछ भी नहीं खुदानल जोड़ देए तो शरा महान है दरसल बाबा फरीद इस पावन सलोक दे रहीं ऐ जगदनू संदेश दे रहें ने जो बन जादे ना डरा जेसे प्रीत न जाए फरीदा किती जो बन प्रीत बिन सुक गए कुम लाए जवानी जानती ये ते जावे जीवन देश सब तो बड़ा घम एही होंदा ए जवानी ना जा जाए बचपन जान दा जावे खुशी नाल जावे जवानी नहीं जानी चाईदी मनुक आखरी दम तक जवानी नू रोकन दी कोशिश करता ए केस चिटे और एन काले कर रे है जुरियां पय रह्याने चेरे नो सुवारन शिंगारन दी कोशिश कर रहे है जवान दिसा जाणी नो कोई भिरुकसत नहीं करना चांदा एगल वखरी है जाणी रुकसत भी हो जाणदी है तावी बंदा समझ लेंदा नहीं जवानी मेरे कोल बैठी है इस बुले खिच रेंदा है और इस गलतों इस गलता सुबूत मिलदा है कि जवानी तो कोई आहम खास चीज इसनों प्रापत नहीं हो सकी वरना जवानी दे इतनी तरपना रेंदी वरना जवानी दे इतनी खिचना रेंदी बाबा फरीद केने जवानी जान दिये ते जावे जवानी दा जोबन जान दा है ते जावे पर खुदा दी प्रीत नहीं जानी चाही दी ऐ खुदा जान दिये जवानी जावे मैं सुनू रोकन दी कोशिश नहीं करदा ते नाहीं रुक सक दी है पर तेरी प्रीत मेरे को रुकनी चाही दी है तेरी प्रीत नहीं जानी चाही दी फरीदा किती जोबन प्रीत बिन सुक गए कुमलाए पता ने कितनी जुवानिया सुक के कुमला गईया बुढ़े पे दी कबर दिज जा पईया प्रभू प्रीत तो बिना खुदाई इश्क तो बिना एस वास्ते हे खुदा तेरी प्रीत नहीं जानी चाही दी जवान नहीं जान दी है ते जावे पई इस दी मेनों कोई लालसा नहीं तडप है खिच है तेरी प्रीत दी तेरे प्यार दी फरीदा चिंत खटोला वान दुख बिरे विचावन लेप यो हमारा जीवना तुँ साहिब सचे वेक बिरहे दी पीड़ा विचोडे दी पीड़ा जिसनल जितना प्यार होवे विचोडे दी पीड़ा उतनी महान हो जान दी है उस साहिब नाल उस सचे नाल प्यार है तो फरीद के दिने ऐ ख़दा तेरे भी छोड़े दे असी इस धंग नाल जी रहे हैं चिंत खटोला चिंता दी खटिया है वान दुख और इस खटिया नू जो बुणे है दुखा दे वाना नाल बुणे है लाजमी चिंता तो दुखी निकल दा है बिरहे विच्छावन लेब बिरहा तुलाई तेरजाई है बिरहा सड़ा विच्छावना है जी रहे हैं चिंता दिच जी रहे हैं दुख दिच जी रहे हैं बिरहा दिच ए हमारा जीमना तुम साहिब सच्चे वेक ए सच्चे परवर्दिगार ऐ मेरी तर्जे जिंदगी है तु तर्स खाके वेक तु रहमत भरी निगानल वेक मैं इस तरह जी रहे हैं दुख दिछ जी रहे हैं चिंता दिछ जी रहे हैं तेरे बिरहे दिछ जी रहे हैं लेकिन इस बिरहे दी अपने एक महानता भी बियान कर देने बाबा फरीद बिरहा बिरहा आखिये बिरहा तु सुल्तान फरीदा जित तन बिरहे न यूपजे सोतन जान मसान बिरहा तु खुदाई खुबियां दे चाओ तु रब्बी गुणा दे चाओ सुल्तान है बिरहा अपने आप देच एक अगनी है जैसे तन देच अगनी है जठर अगनी है और एक तन उ जिन्दा रख दिये मुर्दे दी पैचाण है इस देहत पर ठंडे पह गए ने ठंडा हो गया है अगनी नहीं रही मन वी जिन्दा रहन दे अगनी नाल और ओ अगनी है तृष्णा दी हर वकत मन देच तृष्णा दी अगन रहन दिये भगत लोग फकीर लोग इस तृष्णा दी अगनी नों ही ही बिरहे दी अगन देच बदल देन देने तुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् आउगणानू जलाके खाक कर देंदी है इस वास्ते बिरही मनुक दें अंदर कोई भी आउगण नहीं होंदा उस दाहर दाशुद होंदा है इस वास्ते कुछ सूफी संता ने ते इंज भी कह दिता है ऐखुदा तेरा वसल नसीब नहीं तो ना सही तो ने मिलदा ते ना सही कम से कम तेरा बिरहाते रवे तेरा विछोडाते रवे तेरे बिरहेदी तड़पनते रवे या रब दुआए वसल ना हरगिस कबूल हो फिर दिल में क्या रहेगा जो हसरत निकल गई ए प्रभू ए हसरत ते रेन ही दे ए बिरहाते रेन दे एक कोई बिरहा है जिस दिछ दुख होंदे आँ या भी सुख है बड़ा रस है इस वास्ते बिरही मनुखा ने ऐसा भी कह दिता है ए खुदा ने मिलदा ते ना सही कम से कम अपना बिरहा रेन दे ए प्रभू ने मिलदा ते ना सही कम से कम अपने वी छोड़े दी तडप रहन दे अपना बिरहा रहन दे और ए बिरहा रबी गुणा देचों दैवी गुणा देचों बाबा फरीद के इनन सुल्टान है बादशा है सिर्मावर है फरीदा जित तन बिरहे ना उप जे सोतन जान मसान जिस मनुक दे अंदर ए रबी बिरहा ए खुदाई तडप नहीं पैदा होई समलो ते शम्शान गाट है क्यों शम्शान देच मुर्दा जलाए जान देने ते जिस हिर्दे देच बिरहे दी अगन नहीं उते तरिशना दी अगन है और तरिशना दी अगन देच जिन्दा मनुक जल देने जिन्दा लाशा जल देने जिन्दा मनुक जल देने और उच चलदा फिरदा शम्शान गाट है जिस दे अंदर तरिशना है हर वकद जल रहा हुदा है तरिशना दी अगन उस दी शांती नो जला के भसम कर देंदी तरिशना दी अगन बरदाश्टा मादा नहीं रहने देंदी तरिशना दी अगन धीरज नहीं रहने देंदी तरिशना दी अगन समद्रिष्टी नहीं रहने देंदी तरिशना दी अगन दयानों नहीं रहन देंदी सारे दैवी गुणानों जलाके खाक कर देंदी ये और ए अगन हर वकत जल्दी रहे तो मनुक चलदा फिरदा शम्शान गाटी बनके रह जाना है तो बाबा फिरीद के इने जिस मनुक देंदर भी ये बिरहे दी अगन नहीं पैदा होई समलो ओ मसान है ओ शम्शान गाट है फिरीदा एविस गंदला धरिया खंड लिवार एक रहा दे रहे गए एक रादी गए उजाड विकारां दी एक खेती जहर बरियां गंदला ने इस जहर बरी साग सबजियां ने विकारां दीयां एक गंदला वाशना मां दीयां एक गंदला टिका काराने विद्वानाने प्राचीन टकसालियाने इंजवी अर्थ की थेंने इस्त्रिया जहर बर्या गंदलाने एक रादे रह गए ने एक रादी उजार करके चले गए ने भाव एक भोगदियां भोगदियां खुद रह गएने एक भोगदियां भोगदियां उजाड के चले गएने बेवा करके चले गएने खेती उजाड के चले गएने पर एक दूसरे अर्थी किसे हद तक मन अपील कर देने एक पदारत दी वाशना इस अनसार दी वाशना दी खेती विस भरियां गंदलान है एक रादे रह गए एक ते बॉंदेयां बॉंदेयां ही रह गए एक ते पदार्थानू भोग देयां भोग देयां ही रह गए जैसे भरतरी केंदेने मैं नहीं भोग गया पदार्थानू पदारतानी मेनू पोग ले है खतम नहीं होई पदारत मैं खतम हो गया तो ठीक कहे रहे ने बाबा फरीद है एक रादे रह गए एक भोग देया भोग देया रह गए एक भोग के चले गए फसल सुन्नी छड़ गए पदारत छोड़ गए मकान खड़ा है तिया पुत्तर मौजूद ने तन संपदा मौजूद है सारा रंग रूप मौजूद है आप नहीं रहे रुकसत हो गए चले गए बाबा फरीद एक एक सलोक दे रही अमरत मैं सौगात मनुकता दी छोली दिज़ पा रहने सुचेत करन लई अगले सलोक देच कहें देने फरीदा चार गवाया हंड के चार गवाया सम लेखा रब मंगे सिया तु आहो केरे कम दिन दे चार पैर तु गवाया कम करके तरह तरह दे पदार थानु हंडा के गवाया राद दे चार पैर तु सौंके गवाया पर एह हिसाब किताब ते रबने मंगना है तु किसले इस जगत दे चाया सी इस दुनिया देच किसले आया सी तेरी जिन्दगी दा लक्ष की सी सिर्फ सोना सिर्फ पदार था दा भवगना नहीं तेरी जिन्दगी दा लक्ष ते खुदा सी तेरी मनजल ते खुदा सी और तु ते जिन्दगी गवाँ छड़ी सौंके हंडा के खा के ते सौंके भोग के ते सौंके इस तरह जो है तो जिन्दगी बिदीद कर देती लक्ष तक पौँचिया ही नहीं मन्जल तक पौँचिया ही नहीं रस्ता चाहे कितना सुखैन हो वे रस्ता चाहे कितना सुन्दर हो वे पर रस्ते दिच आराम किते, रस्ते दिच बिश्राम किते, आराम बिश्राम ते घर दिच ही हो सकता है रस्ते दिच नहीं सौ जाना, खा लेना, बोग लेना, सो लेना, इते रस्ता है ठीक है, लोड है रस्ते दिवी, पर कुई रस्ते नू घर बना लवे रस्तेनु ही लक्ष समर लवे रानु ही मनजल समर लवे उते भुले होया है उते भुलेखे देचा है तो बाबा फरीद सुचेट कर देने सुता है खादा पीता है ठीक है पर तेरी जिंदगी दा लक्ष दे खुदा होना चाहिए है पर तू ते अपनी जिन्दगी दा लक्षी एही कुछ बना दिता है भाई साथ भाई नंदलाल केंदे ने बंदा पे दाशुद बराए बंदगी ऐ बंदे तू बंदगी लेए सब कुछ तेरे लेए तू बंदगी लेए इसनों जनाब हाफिस इंज बेयन कर देने एरान वे सुफी संथ हाफिस खुरदन बराए जीस्तन वजिकर करदन अस्त खाना पीना इस वास्ते है कि तू जिंदा रवें और जिंदगी इस वास्ते है कि तू जिकरِ इलाही करें शिरी कبीर भी कहे देने दो सिर मांगों चुना पाए घ्यो संगलूना अद सिर मांगों दाले मुको दोनों वक्त जिवाले खाट मांगों चौपाई सिरहाना और तुलाई उपर को मांगों खीदा तेरी पगद करे जन खीदा मैं ना ही कीता लबो यह इश्वर मैं लोब नहीं कीता एक नाम तेरा मैं फबो मैंनो फबदा तेरा नाम मैंनो रस मिलदा तेरे नाम देचाँ पर तेरे नाम देचाँ मैं रस मान सकाँ जिन्दगी चाही दिये और जिन्दगी तारें दिये सारे पदारतों पदारत मंगदां मैं जिन्दगी लई और जिन्दगी मंगदां तेरी बंदगी लई तो बाबा फरीद के ने जिन्दगी दा लक्ष खा लेना, सो लेना, भोग लेना, सो लेना ये नहीं है जिन्दगी दा लक्ष है खुदा जीवन दी मनजल है खुदा ओ तु सुचेत हो के अपने मनजल दी तरफ जो है चल बाबा फ्रीद अपना एक होर अनभव मनुखता दे सामने रख देने फरीदा दर दर वाजे जाए के क्यों डिठो घड़ आल इन दो सामारिये हम दो साहन दा क्या हाल पुराणे जमाने ज़ हर थाने दिज एक गड़या लोंदा सी उसनों वजान दे सन दिन दा हुन पैला पैरो है दो वच गया दूजा पैरो है तिन वच गया तीजा पैरो है चार वजा देते राद दिन दा च Kern हरो है दिन ते रात दे चार अठ पैर चार चार करके और सट घड़ियां तो अद्धी रात नो बकेदा सट दफा वजाया जानदा सी ताकि पता चल जाए होड़ अद्धी रात हो गई है सट घड़ियां बिती तो होगी है फरीद केंदे ने कि मैं ये थाने दे दर्वाजे ते जाके घड़ियाल क्यों देख लिया उपराना जमाना इस विचार ये दा कोई दोश नहीं और इन्हों मारे जा रहे है हाथोड़ा लेके जड़ उसनों बजान दे नहीं तो आपके निस्दा ते कोई दोश नहीं और घजब दी गल है घड़िये घड़िये मारिये पहरी लहे सजाए सो हेड़ा घड़िया लजाओं डुक्की रहन वे आए हर पैर तो बार मारेया जान दा है हर घड़िये दे चिसनों मार पेंदी है इसे तहीं ये मेरा जीव है हर वक्त विकारां दी मार पेंदी है हर वक्त वाशनावां दी मार पेंदी है हर वक्त दुक्त दी मार पेंदी है किस तरह जिंदगी दी रात बिदी करिये इतन इरदोश है मारेया जा रहे है पर मेरे वरगे दोशीदा की हाल कितनी मार पेंदी है कितनी मार पेंदी है फरीद समझा रहे ने इस घड़याल दी तरह मार तो बचन लई तो खुदा दा चिंतन कर अकाल पुरुखदा जो है चिंतन कर बाबा फरीद दा ए अमर कलाम फरीद दे स्लोक अगम अगाद बानी गुरुवन साफ जी महराज दिछ मौजूद ने इस सूफी फकीर सिरमोर संत ने देश दा बहुत वड़ा भर्मन की था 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 थे रब्भी कलाम लोगां दे कन्ना देच पढ़ा पुँचा है इबादत ना लोगां दिया जोलिया भरिया आप दे नाम दे ते पंजाब दे शेहर है फरीद कोट आप दे नाम देते शेहर है फरीदाबाद और आप दे ही नाम देते चिल्ला मौजूद है अजमेर देच चिल्ला बाबा फरीद आप दे तरज जिंदगी सारी खुदाई बंदगी देच लंगी है इना सारे सलोकानों तुछ बद्दी अनसार किरन दासाओ mais जानता साओ किरन दासाओ किरन दासाओ झाल झाल